अगर आप एक Best Pedestal Fan लेने की सोच रहे हैं तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहेगा मेरी गैरेंटी है आज इस वीडियो में आपको Top 5 Best Pedestal Fan के बारे में बताने वादा हूँ जो Top Speed के साथ आते हैं और इन सभी के Add Delivery Rate बहुत अच्छी है साथ ही ये सभी एक Well-known Brand के साथ आते हैं इन सभी Pedestal Fan में 2 years की warranty मिलेगी ये सभी under 2000 से 3000 में मिल जाएंगे एक Pedestal Fan लेने से पहले आपको कुछ जरूरी Points पर जरूर ध्यान देना चाहिए ताकि आप एक Best Pedestal Fan परचेस कर पाएं अगर आपको अभी फैन परचेस नहीं भी करना हो तो इन Points को जरूर देखिएगा इन फ्यूचर अगर आपको Pedestal Fan लेना हो तो आप एक Best Pedestal Fan परचेस कर पाएंगे पॉइंट नमबर बन Body Types, Plastic और Metal फैन का जो Rod और Base होता है वो Metal का होता है और बागी का Parts Plastic का होता है आपको ध्यान इस बात का रखना है कि आप जो Fan ले रहे हैं उसका Base फोड़ा Heavy होना चाहिए ताकि Fan चलते टाइम हिले नहीं क्योंकि अगर Base हलका होगा तो Fan चलते टाइम गिर भी सकता है पहले के Pedestal Fan में 2 Blades आते थे बट अभी के टाइम में 3, 4 या 5 Blades भी आते हैं तो आपको 3 Blades या उससे अधिक Blades वाले Pedestal Fan को ही लेना चाहिए Next आता है Air Delivery Rate Fan की Air Delivery Rate को CMM यानी Cubic Per Minute में Measure किया जाता है Pedestal Fan में 60-70 CMM की Air Delivery Rate होती है बट आपको कोशिस ये करनी है कि ज्यादा से ज्यादा CMM वाले Fan को ही Purchase करना है Next आता है RPM Fan की Speed को RPM से Measure किया जाता है RPM यानी Rotational Per Minute या जितना जादा होगा उतना ही Fan का Blade तेजी से Rotate होगी जिससे Air भी जादा Delivery कर पाएगी Pedestal Fan में 1200-1400 तक का RPM होता है आपको जादा से जादा RPM वाले Fan को ही Consider करना है Next आता है Adjustment, Height, Oscillation and Tilt Pedestal Fan लेने से पहले आपको ये भी देखना जरूरी है कि उस Fan के Adjustment कैसे है यानी उस Fan का Height छोटा और बड़ा हो सकता है यानी और उसका Oscillation भी देखना बहुत जरूरी है Oscillation यानी कि Left और Right आटोमेक्टेकली स्विंग होती है यानी आपको Air सीधे ही नहीं बलकि Room के Left, Center और Right तीनों एंगल में लेनी है तो इसका जरूर से ध्यान रखना है और साथ ही आपको Tilt पर भी जरूर ध्यान देना चाहिए Tilt यानी कि Fan का जो Part है वो उपर या नीचे होता है यानी क्योंकि आपको Air सिर्फ एक ही एंगल में नहीं चाहिए वलकि आप इसे उपर या नीचे भी कर सकते है नेक्स्ट आता है Power Conjunction नॉर्मल Pedestal Fan में 50-55W की Power Conjunction होती है जिसे आप अपने According पर्चेस कर सकते है नेक्स्ट आता है Copper Coil दोस्तों Market में आपको Two Types के Coil Winding देखने को मिल जाती है Aluminium और Copper Coil आपको Copper Coil वाले ही Motor को Purchase करना चाहिए क्योंकि यह ज़्यादा डूरेबल रहता है नेक्स्ट आता है Brand एक अच्छा Pedestal Fan लेने के लिए आपको एक अच्छे Brand का लेना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर जितना अच्छा Brand होगा उसकी Build Quality उतनी ही अच्छी होगी तो दोस्तों इन सभी Points को ध्यान में रखते वे मैं Top 5 Best Pedestal Fan का Review देने वाला हूँ बात करें इसके Power Conjunction की तो 55W के साथ आता है वहीं बात करें इसके Build Quality की तो ये ABS Plastic and Metal के साथ आता है यनि इसका जो Rod और Base है वो Metal का होगा और बागी का हिस्सा ABS Plastic का होगा ये Fan 3 Blade के साथ आता है बात करें Blade Size की तो 16 Inch के साथ आता है ये Fan 1350 के RPM के साथ आता है बात करें इसके Air Delivery Rate की तो 68CMM के साथ आता है ये Fan 2-in-1 Convertible System यनि की Table Fan और Pedestal Fan के साथ आता है यनि आप इसे Pedestal Fan से Table Fan में भी Convert कर सकते हैं ये Fan Adjustable Feature के साथ आता है यनि आप इसके Height को Adjust कर सकते हैं इसमें आपको Oscillation यनि Swift का भी Option मिल जाता है ये Fan Glossy Finishing के साथ आता है जिससे बहुत ही अच्छा Glow करता है Look Buys भी बहुत अच्छा है बात करें इसके Motor की तो ये 100% Copper Winding के साथ आता है इसमें आपको Overload का Protection भी देखने को मिल जाता है बात करें Warranty की तो इस पर आपको 2 Years की Warranty मिल जाती है बात करें Price की तो ये अभी Amazon पर 3000 की मिल जाती है लेकिन इसका सबसे Lowest Price का लिक नीचे Discretion में दिया गए हमारे से लिश्ट में Number 4 पर आता है Eyebell का Chrome 10 Pedestal Fan ये Fan 5 Blade के साथ में आता है बात करें इसके Build Quality की तो ये ABS Plastic Metal के साथ आती है इसके Blade 406 mm के साथ में आती है ये Fan 1350 के RPM के साथ आती है बात करें इसके Air Delivery Rate की तो 68 CMM के साथ आती है इसमें आपको Adjustable Mode देखने को मिल जाता है जिसमें आप इसके Hide को Up Down कर सकते हैं साथ ही इसके Left और Right में इसके Angle को Change कर सकते हैं इसमें आपको 100% Copper Winding देखने को मिल जाती है इसमें आपको Powder Coated Meta Grill देखने को मिल जाता है वहीं बात कर इसके Features के तो इसमें आपको High Air Flow देखने को मिल जाता है 3 Speed Control देखने को मिल जाता है इसमें आपको Whisper Quiet Operation देखने को मिल जाता है आईवल का ये fan 4 star के energy rating के साथ में आता है, बात करें इसके warranty की तो इसमें आपको 2 years की warranty देखने को मिल जाती है, बात करें इसके price का तो अभी Amazon पर इसका price 2300 रुपीस है, लेकिन इसका सबसे lowest price का link नीचे description में दिया गया है, आप चेक आउट कर सकते। हमारे selection में number 3 पर आता है Amazon basis high speed pedestal fan, इसकी build quality ABS plastic और metal की है, ये 55 watts के साथ में आता है, Amazon के ये fan 1456 rpm के साथ में आता है, ये fan 400 mm के blade size में मिल जाता है, बात कर इसके air delivery के तो 70 cm के साथ में आता है, Amazon के इस pedestal fan में आपको एक remote भी देखने को मिल जाता है, which is good, इस fan में आपको speed control करने का option भी देखने को मिल जाता है, इसमें भी आपको adjustable feature देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको height, oseling and tilt देखने को मिल जाता है, जिसमें आप इसके height को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, और इसमें left, right, sweep का भी feature मिल जाता है, साथ ही इसमें tilt या नहीं इसके fan area को आप या down कर सकते हैं जिससे इसका airflow किसी भी angle में किया जा सकता है इस pedestal fan में overload protection देखने को मिल जाता है वहीं बात करें इसके warranty की तो Amazon इस पर आपको 1 year की warranty देती है बात करें इसके price की तो Amazon पर आप इसका price 2799 रुपीज है लेकिन इसका price up down होता रहता है तो इसका सबसे lowest price का link निचे description में दिया गया है आप check out कर सकते है हमारे इस list में number 2 पर आता है Vigard का Sfera STS plus pedestal cum table fan इस fan में आपको 3 metal blades देखने को मिल जाते हैं इसमें आपको 1350 का RPM motor देखने को मिल जाता है बात कर इसके add delivery rate की तो 70 cm के साथ में आता है Vigard का ये fan 2 in 1 convertible modes के साथ आता है यनि आप इसे table fan में भी convert कर सकते हैं और इसको pedestal fan में भी convert कर सकते हैं बात कर इसके build quality की तो ये strong ABS and rust free body के साथ में आता है which is good इसमें आपको slick look and durable build देखने को मिल जाता है इसमें आपको 3 speed adjustment देखने को मिल जाता है which is good इसमें आपको noise बहुत कम देखने को मिलता है इसमें आपको adjustable mode देखने को मिल जाता है जिसमें आप इसके height को कम या जादा कर सकते हैं इसमें आपको serene का भी feature देखने को मिल जाता है वहीं बात करें इसके motor की तो यह 100% copper motor के साथ में आती है which is good इसके metal grain में आपको powder coating देखने को मिल जाती है which is good बात करें इसके warranty की तो companies पर आपको 2 years की warranty देती है बात करें इसके price का तो अभी Amazon पर इसका price 2699 रुपीज है लेकिन इसका lowest price का link नीचे description में दिया गए है आप check out कर सकते हैं हमारे से list में number one पर आता है USA Max Pedestal Fan बात करें इसके build quality की तो यह ABS plastic and metal की बनी है यह 60 watt के power consumption के साथ में आता है उसा का यह Pedestal Fan 1350 RPM के साथ में आता है which is good वही बात करें इसके add delivery rate की तो 70 cubic per minute के साथ में आता है और इसका blade size 400 mm का है इसमें आपको 3 plastic blades देखने को मिल जाता है इसमें आपको adjustable feature देखने को मिल जाता है जिसकी help से आप इसके height को कम या ज़्यादा कर सकते हैं इसके angle को change कर सकते हैं left, right, center में वही आपको इसमें tilt का भी option देखने को मिल जाता है जिससे आप इसके fan area को आप या down कर सकते हैं यह काफी elegant design है जिससे काफी attractive दिखता है इसमें आपको 3 speed switch control देखने को मिल जाता है जिसकी help से आप 3 अलग-अलग low, medium और high में fan की speed को change कर सकते हैं इसमें आपको 100% copper coil winding देखने को मिल जाती है और साथ ही आपको overload protection देखने को मिल जाता है which is good साथ ही आपको 2 years की warranty देखने को मिल जाती है वहीं बात कर इसके price का अभी Amazon पर इसका price 2499 रुपीज है लेकिन इसका सबसे lowest price का link नीचे description में दिया गया है दोस्तो ये pedestal fan काफी highly recommended है तो आप इस वाले fan को consider कर सकते हैं क्योंकि ये सबसे ज़्यादा बिगने वाला item भी है और काफी trusted है तो दोस्तो ये थे हमारे top 5 best pedestal fan के list जेने आप अपने according purchase कर सकते हैं दोस्तो अगर आप हमारा support करना चाहते हैं इतने भी हमने pedestal fan दिखाए हैं उनमें से अगर आपको किसी को भी purchase करना हो तो इन सभी के buying link नीचे description में दिये गए हैं आप checkout कर सकते हैं और purchase भी कर सकते हैं तो दोस्तो प्लीज हमारे दिये गए link से ही अपने purchase को complete करें दोस्तो अगर आप हमारे दिये गए link से purchase करते हैं तो आपके price में एक रुपे का भी change नहीं आएगा और आप हमें support कर पाएंगे तो दोस्तो अगर आप इस वीडियो से related कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप comment box में comment कर सकते हैं मैं उसका reply जरूर दूँगा दोस्तो अगर आप कोई वीडियो पसंद आया हो तो like जरूर करते हैं और अगर अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो please जल्दी से subscribe कर लें और अपने जानने वालों इस वीडियो को जरूर सेर करें तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में थेंक यू यह आप चेकाउट कर सकते हैं